Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट CurrentAffairs बनेंगे उन सभी CurrentAffairs को हम यहाँ पर डिटेल से डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Pdf link के नाम से एक लिंक दिया गया है, उस लिंक के थ्रू आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल तक पहुंच जाओगे। अगर इस तरीके से आपको ये टेलीग्राम चैनल नहीं मिलता है तो एक बहुत सिंपल तरीका है, डायरेक्टली टेलीग्राम ऐप को डाउनलोड करना, सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav Education, आपको ये वाला चैनल मिलेगा। यहाँ से आप इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। साथ ही साथ में अगर आप लोग मेरे साथ में पर्सनली कनेक्ट करना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे जाना और अगेन वहाँ पर जाकर आपको सर्च बॉक्स में Deepak Yadav Education टाइप करना है, आपको ये वाला प्रोफाइल मिलेगा। यहाँ पे कनेक्ट कर कर अपनी क्वेरीज को मेरे साथ में डिस्कस कर सकते हो। तो आज मैंने वीडियो के अंदर कुछ चेंजेस करे हैं, पहले मैं उसको बता देता हूँ, फिर उसके बाद में हम लोग अपने इस सेशन को स्टार्ट करेंगे। देखो आपको पता होगा आज से लगभग एक डेढ़ महीने पहले जुलाई के मंथ में मैंने एक सीरीज़ स्टार्ट करी थी, जो शाम को करंट अफेयर का वीडियो आता था उसको रोक कर मैंने प्रीलिम्स क्रैकर स्टार्ट किया था, यानी कि प्रीलिम्स के अंदर कैसे क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो करंट अफेयर बेस्ड क्वेश्चंस आप लोगों के लिए मैं लेकर आया करता था शाम को, तो वही सीरीज़ को वापस से रीस्टार्ट कर रहा हूँ शाम के अंदर में। बाकी आप लोगों का क्वेश्चन होगा जो करंट अफेयर हम लोग शाम को कवर कर रहे थे वो कहाँ जाएंगे, तो उसको मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ आपसे मॉर्निंग वाले वीडियो के अंदर इंक्लूड कर दिया जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि काफ़ी सारे लोगों के मैंने कमेंट्स देखे हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग ना बहुत सीरियस तरीके से प्रिपरेशन कर रहे हैं हमारी वीडियोस को फॉलो करते हुए। तो जब मैंने उन्होंने बहुत डिटेल से एनालिसिस किया कुछ लोगों ने और पूरे लंबे लंबे मैसेज भेजे हैं जहां पर उन्होंने मेंशन किया है कि हाँ सर शाम को कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो कि मॉर्निंग वाले वीडियो में नहीं आते हैं, और ये हकीकत बात है, ऐसा भी होता है। तो मैं यहाँ पर दोनों वीडियो अलग अलग लेकर चलता हूँ, लेकिन होता यह है कि मेजोरिटी ऑफ जो लोग हैं जो इस चैनल पर इस चैनल को फॉलो कर रहे हैं वो सब मॉर्निंग वाला वीडियो देखते हैं, शाम वाला वीडियो बहुत कम लोग यहाँ पे फॉलो कर पाते हैं। लेकिन शाम वाले वीडियो में काफ़ी अच्छे आर्टिकल्स मैं इंक्लूड करता हूँ। तो उसी चीज़ को देखते हुए उन्होंने बहुत लंबे लंबे मैसेज भी करे, तो उसको देखते हुए यहाँ पर मैंने कहा कि चलो ठीक है, जो शाम वाले आर्टिकल्स हैं उसको मैं मॉर्निंग वाले वीडियो में ही इंक्लूड कर दूंगा। मॉर्निंग वाले वीडियो का थोड़ा सा लेंथ बढ़ जाएगा, थोड़ा सा वो लंबा हो जाएगा, लेकिन आपके लिए आपको पता होगा हमेशा की तरह जब भी मैंने कुछ चेंजेस किया हमेशा क्वालिटी को और ज़्यादा बेहतर बनाया है पहले से, हमेशा ये काम किया है। तो वैसे ही आपको देखने को मिलने वाला है कल से। तो मॉर्निंग में आपका The Hindu का वीडियो साढ़े सात बजे अपलोड हो जाएगा, उसको आप लोग आराम से फॉलो करना। फिर उसके बाद में बाकी जो बचा कुचा दिन है उसमें अपनी प्रिपरेशन करना, स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ना, ऑप्शनल पढ़ना, जो भी आप लोग प्रेफर करते हो। फिर रात में रोज़ाना आठ बजे आपको ये वाली सीरीज़ मिला करेगी।
प्रीलिम्स क्रैकर की। और इस प्रीलिम्स क्रैकर का जो नाम है ना, ये प्रीलिम्स क्रैकर वाकई में रहने वाला है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा क्वालिटी क्वेश्चंस मिलेंगे। ऐसे क्वेश्चन जो कि काफ़ी एडवांस लेवल के हैं। एडवांस लेवल का मतलब यह है कि जैसा यूपीएससी पूछता है ऐसे क्वेश्चंस रहेंगे जो कि आपको प्रीलिम्स में कैसे आपको सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं उस चीज़ की समझ देने वाले हैं। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी मैं आपके साथ में लिंक करता रहूँगा। और एक बात यह भी है कि करंट अफेयर भी साथ में पढ़ते रहेंगे, करंट अफेयर भी पढ़ेंगे, उसका रिगार्डिंग क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी करेंगे। तो ओवरऑल आपको शाम वाला वीडियो भी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर आप लोगों ने मेरे पहले प्रीलिम्स क्रैकर वाली सीरीज़ नहीं देखी है तो आप लोग देख सकते हो, कुछ दिन के लिए मैंने बीस पच्चीस दिन वो सीरीज़ चलाई थी। आप लोग जब यूट्यूब पर टाइप करोगे prelims cracker by Deepak Yadav तो वो सीरीज़ आपको मिल जाएगी। आप लोग एक बार जाकर उसको गो थ्रू कर सकते हो। बाकी जो मॉर्निंग वाला वीडियो होगा ना, उसको मैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनाने वाला हूँ। The Hindu, Indian Express और भी वेरियस सोर्सेस होंगे जहाँ पे एग्जाम से रिलेटेड आर्टिकल होंगे, यूपीएससी ने प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे होंगे, उन आर्टिकल्स को मैं आपके साथ में कवर करूँगा, ठीक है ना। जैसे कि आपके एडिटोरियल्स, छोटे न्यूज़ आर्टिकल, Indian Express का एक्सप्लेनर पेज, हमारा The Hindu का टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट, तो ये सारी चीज़ें इंक्लूड कर दी जाएंगी। थोड़ा सा लेंथी होगा मॉर्निंग का वीडियो, लेकिन डेफिनेटली आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। मतलब ज़्यादातर चीज़ें स्टैंडर्ड बुक्स वगैरह भी मॉर्निंग वाले वीडियो से ही कवर हो जाएंगी। इस प्रकार से मैं प्रिपेयर करने की कोशिश करूँगा। समझ में आ गई बात? चलो फिर अब इस वीडियो का जो इंपॉर्टेंस है वो आपको तभी पता चलेगा जब आप इस वीडियो को पूरा देखोगे। अगर आधा भी देखोगे तो भी पता चल जाएगा, ठीक है ना। तो इस वीडियो को ज़रूर से देखो, आपको यहाँ पर बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। और वीडियो के लास्ट में मैंने आप सभी लोगों के लिए एक प्रैक्टिस का क्वेश्चन लगाया हुआ है, उस क्वेश्चन को भी सभी लोगों को अटेम्प्ट करना है। चलो फिर आज के क्वेश्चन सीरीज को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखो, नर्मदा रिवर बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, आपने ही पता है मैंने The Hindu के अंदर कितनी बार डिस्कशन किया हुआ है नर्मदा रिवर का। रिवर को लेकर यूपीएससी ने पहले भी काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे हैं, वो क्वेश्चंस आपके साथ में मैं अभी थोड़ी देर में डिस्कस करूंगा, ठीक है ना। लेकिन अभी करंट अफेयर में नर्मदा देखने को मिल रही है, तो उसको लेकर एक क्वेश्चन आप लोग के लिए तैयार किया गया। एक बात और देखो, जब मैं क्वेश्चन एक्सप्लेन करूंगा आपको तो आपको क्या करना है, उसका आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में दे देना है। नहीं आता होगा तो मैं आपको इसका आंसर भी देने वाला हूं, वो तो एज यूजुअल रहने वाला है, ठीक है ना। लेकिन वीडियो के लास्ट में आप लोग लिखना आपका स्कोर क्या रहा है, आपने कितने क्वेश्चन सही अटेम्प्ट किए, कितने आपको आते थे, इससे कॉन्फिडेंस बिल्टअप होगा। प्रीलिम्स के लिए आप तैयार हो रहे होंगे अभी से ही, ठीक है ना। तो वो चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, ठीक है ना। तो साथ में मिलकर हम काफ़ी बड़ा चेंज ला सकते हैं। मेरी पूरी यही कोशिश है कि मैं एक क्वालिटी से क्वालिटी वाली चीज़ आपके सामने प्रोवाइड करवाऊं, तो आप लोग यहाँ पर इस वीडियो के माध्यम से इसको देख सकते हो। बात करते हैं नर्मदा रिवर की। तो नर्मदा रिवर को लेकर यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि नर्मदा रिवर एक लार्जेस्ट ईस्ट फ्लोइंग रिवर है, यानी ईस्टर्न साइड में बहती है, हमारे पेनिनसुलर रीजन की ईस्ट फ्लोइंग रिवर है ये। दूसरा स्टेटमेंट ये बोलता है नर्मदा रिवर विंध्या रेंज जो कि नॉर्थ में है और सतपुड़ा रेंज जो कि साउथ में है, इन दोनों रेंजेस के बीच में बहने वाली नदी है।
तीसरा स्टेटमेंट ये बोलता है नर्मदा रिवर निकल कर आती है माइकला रेंज से, जो कि अमरकंटक के पास में है, जो कि बेसिकली अमरकंटक मध्य प्रदेश में स्थित है। तो वहाँ से ये नदी निकल कर आती है, यानी माइकला रेंज से निकल कर आती है, ऐसा यहाँ पर ये थर्ड स्टेटमेंट बोलता है। बताओ इसका कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट हो सकता है, कौन सा करेक्ट आंसर हो सकता है? तो ऑप्शन ए बोलता है one and two only, option B बोलता है two and three only, option C बोलता है वन एंड थ्री ओनली, या फिर ऑप्शन डी बोलता है तीनों के तीनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही हैं। ये आप देखोगे डाउन टू अर्थ ने इस आर्टिकल को कवर किया हुआ है। मध्य प्रदेश की सरकार ने recently Maheshwar hydro electric contracts को कैंसिल कर दिया है, जो कि नर्मदा रिवर के ऊपर बनाए जा रहे थे। इस वजह से आपको यहाँ पर सोर्स भी दिखा दिया गया। तो आओ अब इसके आंसर को डिकोड करते हैं, इसका आंसर क्या होगा। तो इसका करेक्ट आंसर आपको देखने को मिलेगा टू एंड थ्री ओनली, ठीक है ना। अब डिटेल से बात करेंगे तो पहला पॉइंट देखो, यहाँ पे बोला गया कि नर्मदा रिवर एक लार्जेस्ट ईस्ट फ्लोइंग रिवर है, लेकिन ऐसा नहीं है। हमने The Hindu के वीडियो में पढ़ा भी है कि नर्मदा रिवर एक वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, यानी वो ईस्ट में नहीं बहती है, वो वेस्ट में बहती है। अगर आप लोग मैप में नर्मदा रिवर को देखना चाहो तो इस प्रकार से यहाँ पे नर्मदा रिवर आपको देखने को मिलेगी। अमरकंटक से ये नर्मदा रिवर निकल कर आती है और इस प्रकार से ये बहती हुई मध्य प्रदेश से बहती हुई, then उसके बाद महाराष्ट्र गुजरात से बहती हुई इधर गल्फ ऑफ कैम्बे के अंदर, यानी गुजरात के नीचे गल्फ ऑफ कैम्बे है, यहाँ पर यह नदी गिर जाती है। तो यहाँ से इधर बह रही है, ठीक है ना। तो ये जो पोर्शन है, ये जो एरिया है हमारा वेस्टर्न साइड कहलाता है। तो ये एक वेस्ट फ्लोइंग रिवर है, ना कि ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। That is why यहाँ पर स्टेटमेंट वन जो है वो बिल्कुल गलत हो जाता है। लेकिन स्टेटमेंट टू क्या बोलता है, ये जो नदी है ये विंध्या रेंज और सतपुड़ा रेंज के बीच में बहती है। तो अगर हम लोग इसको देखें तो ये बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि जब आप लोग रेंजेस को देखते हो हमारे मैप में तो विंध्या रेंज आपको ऊपर नॉर्थ में देखने को मिलेगा, सतपुड़ा रेंज साउथ में देखने को मिलेगा। इन दोनों के ही बीच में ये नर्मदा रिवर एग्जैक्टली बह रही है, है ना। तो इस वजह से जो दूसरा स्टेटमेंट है वो भी आपका बिल्कुल सही है। तीसरा स्टेटमेंट, जो नर्मदा रिवर है ये माइकला रेंज से निकल कर आती है नियर अमरकंटक इन मध्य प्रदेश। तो थर्ड स्टेटमेंट भी बिल्कुल करेक्ट है। देखो यहाँ पर मैंने आपको अभी एग्जैक्टली मैप में दिखाया था, यहाँ पे यह है अमरकंटक, यहीं से ये नदी निकल कर जाती है और गुजरात के नीचे गल्फ ऑफ कैम्बे के अंदर गिर जाती है। तो स्टेटमेंट थर्ड भी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही है। That is why statement one आपका इनकरेक्ट हो गया और स्टेटमेंट टू आपका सही है और स्टेटमेंट थ्री सही है, तो आपका two and three is the correct answer. तो बी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। सिंपल बात हो गई। अब देखो एक बात ध्यान रखना, इस चीज़ को लेकर मैंने कुछ एक्स्ट्रा बातें भी बता दी हैं। जो ये आपको नर्मदा नदी देखने को मिलती है, मध्य प्रदेश से जब निकल रही होती है ना जबलपुर के पास में, तो वहाँ पर एक फॉल बनाती है जिसका नाम है धुआंधार फॉल।
और ये भी ध्यान रखना, नर्मदा रिवर के आसपास बहुत सारे आइलैंड, जिसमें से एक सबसे बड़ा आइलैंड है जिसका नाम है एलियाबट आइलैंड। फिर एक और इंपॉर्टेंट बात, इस नदी की मेजर ट्रिब्यूटरीज यानी नर्मदा रिवर की जो सहायक नदियां हैं वो कौन कौन सी हैं वो भी आपको ध्यान रखनी है। वो आपको देखने को मिलती है हिरन, ओरसांग, बरना और कोलार। बाकी इस नदी के ऊपर बहुत सारे इंपॉर्टेंट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स बनाए गए हैं, लेकिन उन प्रोजेक्ट्स के बारे में आपको ध्यान रखना है जो कि न्यूज़ में रहते हैं। वो कौन कौन से हैं? इंदिरा सागर, सरदार सरोवर और महेश्वर ये डैम, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने आपको इन प्रोजेक्ट्स के बारे में भी बता दिया है। सिंपल बात हो गई। तो ये बात यहाँ पर ध्यान में रखनी है, इस प्रकार से आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। आगे आते हैं। अब देखने वाली बात यह है, क्या ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं रिवर से लेकर? सर आपने पढ़ा दिया, ठीक है, क्वेश्चन थोड़ा सा एडवांस लेवल का लग रहा था, ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, बिल्कुल बनते हैं। देखो यूपीएससी ने साल 2016 में क्वेश्चन पूछा था, ब्रह्मपुत्रा नदी की ट्रिब्यूटरी कौन सी है। मैंने अभी आपको नर्मदा रिवर के बारे में बताया, इसकी ट्रिब्यूटरी वगैरह सारा बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन बता दिया। ऐसी आपसे पूछा गया ब्रह्मपुत्रा नदी की सहायक नदी कौन सी है, दिबांग, कमेंग, लोहित। बताओ इसका करेक्ट आंसर कौन सा है? Option A one only, B two and three, C one and three या फिर डी तीनों करेक्ट हैं। तो इसका करेक्ट आंसर डी है, क्योंकि ब्रह्मपुत्रा नदी की जो सहायक नदियां हैं वो दिबांग, कमेंग, लोहित, ये तीनों की तीनों सहायक नदियां देखने को मिलती हैं। समझ में आई बात? तो ऐसे क्वेश्चन बनता है। एक और सैंपल देखो, देखो यहाँ पर बात की जाती है जब भी नदी बह रही नर्मदा नदी, तो आप लोग यहाँ पर वो देखो कौन कौन से स्टेट से गुजर कर जा रही है, कहाँ से निकल रही है, उसका ओरिजिन कहाँ से हो रहा है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं। साल 2010 में क्वेश्चन पूछ लिया गया, कौन कौन सी नदियां हैं जो कि हिमाचल प्रदेश को पास करती हैं। Option A Beas Chenab, option B Beas Ravi only, option C Chenab Ravi Sutlej, option D Beas Chenab Ravi Sutlej Yamuna. तो बेसिकली यहाँ पर जो ऑप्शन डी है वो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये चारों की चारों नदियाँ हिमाचल प्रदेश से पास होती हैं। तो आप लोग देखो 2010 में एक क्वेश्चन पूछा गया था। फिर एक और देखो 2010 में एक और क्वेश्चन पूछा गया नदी को लेकर। वो क्वेश्चन था क्या था, with reference to the river Luni. जो लूनी रिवर है ना, इसके रेफरेंस में बताओ कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट, ये जो लूनी रिवर है ये बहती है गल्फ ऑफ खंबत के अंदर। दूसरा स्टेटमेंट, ये बहती है गल्फ ऑफ कच्छ के अंदर। तीसरा स्टेटमेंट, ये बहती है पाकिस्तान में और जाकर फिर इंडस वाली नदी के साथ में जुड़ जाती है, यानी इंडस नदी की सहायक नदी है। फिर चौथा स्टेटमेंट, ये जो रिवर लूनी है ना, ये बेसिकली रन ऑफ कच्छ के अंदर जो मार्श लैंड देखने को मिलेगा उसके अंदर ही खो जाती है। तो करेक्ट आंसर क्या है? तो इसका ऑप्शन डी जो है वो इसका करेक्ट आंसर देखने को मिलेगा। लूनी रिवर कहाँ से निकलती है? अरावली रेंज से निकलती है। उसके बाद साउथ वेस्ट डायरेक्शन में बहती है, बड़ी बड़ी हिल्स से यहाँ पर बहती हुई जाती है और लास्ट में जो रन ऑफ कच्छ के अंदर आपको मार्शी लैंड्स देखने को मिलती हैं वहाँ पर जाकर ये ख़त्म हो जाती है। तो आप लोग यहाँ पर इस प्रकार से देखोगे तो 2010 में रिवर को लेकर ये भी क्वेश्चन आया था। तो ऐसे यहाँ पर क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने होते हैं।
एक और क्वेश्चन देख लो, चलो यहाँ पर एक और लगा रखा है, 2009 में क्वेश्चन पूछा गया था, which one of the following rivers does not originate in India. इन चारों नदियों में से कौन सी ऐसी नदी है जो कि भारत में ही ओरिजिनेट नहीं होती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सतलज। सतलज बेसिकली ओरिजिनेट होती है पाकिस्तान के सेंट्रल सुलेमान रेंज से, ठीक है ना। तो इस वजह से यहाँ पर D is the correct answer. Clear हो गई बात? ये देख रहे हो, ऐसे क्वेश्चंस यहाँ पर बनते हैं। तो आपको मैंने यहाँ पे नर्मदा रिवर के बारे में भी पढ़ा दिया। इस प्रकार से आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पढ़ने हैं। और आपने पता होगा जब भी आप लोग कुछ भी इंटरव्यू देखते हो यूपीएससी के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अगर आप लोगों ने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस बहुत अच्छे से कर लिया है तो मतलब आप बिल्कुल सही रास्ते पे हो, आप वही चीज़ें पढ़ोगे जो कि एग्जाम में पूछी गई हैं और पूछी जा रही हैं, है ना। दूसरा क्वेश्चन आओ, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following statement is are correct. यहाँ पर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है, ये बेसिकली जो स्टेटमेंट दिए गए हैं वो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स को लेकर दिए गए हैं, क्योंकि रिसेंटली ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 रिलीज हुआ था, उसी वजह से ये न्यूज़ में है। तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 की जो रैंकिंग्स हैं इसको रिलीज किया गया है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन के थ्रू। पहला स्टेटमेंट तो ये बोलता है। दूसरा स्टेटमेंट, जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स देखने को मिलता है, इसका काम है हमारी इकोनॉमी के अंदर जो इनोवेशन, जो आविष्कार हो रहे हैं, इसकी परफॉर्मेंस को और ज़्यादा मेजर करना, इसकी परफॉर्मेंस को मापना, ठीक है ना। और ये जो इंडेक्स है ये हर दो साल में रिलीज़ होता है, ऐसा यहाँ पर बोला गया है, ठीक है ना। सॉरी, यहाँ पे बोला जा रहा है साल में दो बार रिलीज़ होता है ये, ऐसा यहाँ पर दूसरे स्टेटमेंट बोला गया कि ये जो इंडेक्स है साल में दो बार रिलीज़ होता है। तो बताओ दोनों स्टेटमेंट में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट हो सकता है। पहला स्टेटमेंट, अच्छा आपने यहाँ पर करेक्ट आंसर देख ही लिया है। वैसे पहला स्टेटमेंट यहाँ पर वन ओनली, दूसरा स्टेटमेंट सेकंड ओनली, तीसरा स्टेटमेंट दोनों करेक्ट हैं, या फिर चौथा स्टेटमेंट दोनों ही गलत हैं। वैसे इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन वन है। रीज़न क्या है, आओ मैं इसको थोड़ा सा डिटेल से बताता हूँ। देखो ऑप्शन वन यहाँ पर क्या बोलता है कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स किसके थ्रू रिलीज किया गया था। यहाँ पर विपो का नाम दिया गया है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, और यही बिल्कुल करेक्ट है। अभी जो रिसेंटली ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स आया है इसको ठीक बात है वीपो ने ही रिलीज किया है, इस वजह से स्टेटमेंट वन करेक्ट है। लेकिन इसके अलावा आपको क्या ध्यान में रखना है, आपसे यहाँ पर इस इंडेक्स में भारत की क्या रैंकिंग है वो भी पूछा जा सकता है। तो इंडिया की रैंकिंग यहाँ पर 40 है, फोर्टीएथ रैंकिंग है 132 कंट्रीज में से इस ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 के अंदर में। ये 2022 का इंडेक्स है और साल 2021 का जो इंडेक्स था उसमें भारत की रैंक थी 46 और 2015 का जो इंडेक्स था उसमें रैंक थी 81। और दूसरा स्टेटमेंट देखते हैं। पहला स्टेटमेंट तो आप लोग समझ गए, बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा स्टेटमेंट ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स जो कि पब्लिश किया जाता है हर साल एनुअली, साल में एक बार। लेकिन स्टेटमेंट में क्या बोला गया है कि ये जो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स है इसको यहाँ पर बाय एनुअली रिलीज किया जाता है, साल में दो बार। तो ये बेसिकली यहीं पर गलत हो जाता है। तो इसको हम लोग साल में एक बार रिलीज़ करते हैं और इसका काम है हमारी इकोनॉमी के अंदर जो भी यहाँ पर इनोवेशन हो रहा है, जो भी यहाँ पर आविष्कार हो रहे हैं, उनके परफॉर्मेंस को मेजर करना, उनको मापने का काम करता है। That is why जो स्टेटमेंट वन है वो यहाँ पर not correct देखने को मिलेगा, ठीक है ना, क्योंकि स्टेटमेंट वन यहाँ पर बोलता है बाई एनुअली, इस वजह से यहाँ पर ये एक तरीके से गलत हो गया। ऑप्शन वन केवल आपका आंसर हो गया। लेकिन इसके अलावा कुछ बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन भी जान लो जो कि आपको एग्जाम में हेल्प करेगा। इस बार ये तो आपने देख लिया कि भारत की रैंक 40 है, लेकिन जो वनडे एग्जामिनेशन में है वहाँ पर पूछा जा सकता है कि इस ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में टॉप रैंकर कौन है, नंबर वन पर कौन है, तो स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड यहाँ पर मोस्ट इनोवेटिव इकोनॉमी निकल कर आया है पूरे दुनिया में साल 2022 में। स्विट्जरलैंड के बाद में आपको यूएस, स्वीडन, यूके और नीदरलैंड जैसी कंट्री देखने को मिलती हैं, लेकिन स्विट्जरलैंड का नाम भी आपने ध्यान में रखना है। समझ में आ गई बात। अब ये जो रिपोर्ट आई है ग्लोबल इनोवेशन रिपोर्ट, इसके कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइट्स हैं, वो भी बात कर लेते हैं हम लोग, क्योंकि हम लोग करंट अफेयर भी साथ ही साथ कवर कर रहे हैं, तो हाईलाइट्स क्या रही हैं इस रिपोर्ट की वो डिस्कस करते हैं। पहली चीज़ यहाँ पर इस रिपोर्ट ने क्या किया है, कंट्रीज़ की रैंकिंग तैयार करी है और जो भी मोस्ट इनोवेटिव कम कम इकोनॉमीज़ हैं, यानी कुछ ऐसी इकोनॉमीज़, कुछ ऐसी कंट्रियाँ जहाँ पर सबसे ज़्यादा आविष्कार हो रहे हैं, बहुत अलग अलग तरीके से आविष्कार हो रहे हैं, आविष्कार करना बहुत आविष्कार करना बहुत आसान है, वहाँ पर पूरी तरह से प्रोटेक्शन मिलता है लोगों को। तो उस मामले में अगर हम लोग बात करें तो स्विट्ज़रलैंड एक मोस्ट इनोवेटिव इकोनॉमी बनकर आता है साल 2022 में। 12 साल से मोस्ट इनोवेटिव इकोनॉमी का जो एक तरीके से दर्जा है वो स्विट्ज़रलैंड ने अपने आप में ही ले रखा है। उसके बाद में यूएस, स्वीडन, यूके और नीदरलैंड जैसे देश देखने को मिलते हैं। बाकी चाइना टॉप टेन के आसपास है और उसके बाद यहाँ पर टर्किया हो गया, देन उसके बाद यहाँ पर इंडिया हो गया। टर्किया और इंडिया यहाँ पर इनकी टॉप फोर्टी के अंदर पोजीशन है, यानी कि हम लोग टॉप फोर्टी में आ चुके हैं पहली बार। ये बात आपने समझ में आई। तो इस रिपोर्ट में पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा रिपोर्ट, इंडिया की परफॉर्मेंस कैसी रही है। देखो इंडिया भी यहाँ पर एक इनोवेशन लीडर है in lower middle income group. जब हम लोग लोअर मिडिल इनकम ग्रुप वाली कंट्रीज की बात करते हैं तो इस वाले ग्रुप में भारत एक लीडर निकल कर आता है इनोवेशन के मामले में। हमने भी बहुत सारे आविष्कार किए हैं। हमारे यहाँ पर आप देखोगे जो स्टार्टअप्स हैं उनको बहुत ज़्यादा फाइनेंस प्रोवाइड करवाया जा रहा है, साइंस एंड इंजीनियरिंग के ऊपर काम किया जा रहा है, लेबर प्रोडक्टिविटी के ऊपर काम किया जा रहा है, डोमेस्टिक इंडस्ट्री के ऊपर काम किया जा रहा है। तो यही सारी चीज़ें यहाँ पर काउंट की जाती हैं। इन्हीं सब चीज़ों के बेसिस पर जो कंट्री का परफॉर्मेंस है वो यहाँ पर रखा जाता है इस पर्टिकुलर रिपोर्ट में। That is why lower middle income group में इंडिया जो है एक इनोवेशन लीडर बनकर निकला है। तीसरी बात यहाँ पर इस रिपोर्ट में बोली गई है रिसर्च और डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर के बारे में। तो जो भी यहाँ पे टॉप इकोनॉमीज हैं जैसे स्विट्जरलैंड, यूके, यूएस, ये जो कंट्रीज़ हैं इन्होंने टॉप किया क्यों? क्योंकि रिसर्च और डेवलपमेंट के ऊपर इन्होंने बहुत पैसा खर्च किया। क्योंकि जब तक आप रिसर्च और डेवलपमेंट के ऊपर पैसा नहीं खर्चोगे तब तक कैसे कोई आविष्कार होगा, कैसे कोई इनोवेशन होगा। तो रिसर्च और डेवलपमेंट के ऊपर जो एक्सपेंडिचर है वो इंक्रीज हुआ है। कितना इंक्रीज हुआ है? पहले ये एक्सपेंडिचर काफ़ी कम हुआ करता था, लेकिन साल 2021 में एक्सपेंडिचर 900 बिलियन डॉलर्स का पहुंचा है।
अब की बार यानी कोरोना से पहले के मामले को अगर हम लोग कंपेयर करें 2021 से, तो अब की बार काफ़ी इंप्रूवमेंट हुआ है, लोगों ने रिसर्च एंड डेवलपमेंट के ऊपर पैसा खर्चा है। तो ये तो बात हो गई ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के बारे में। आप देखो क्या ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बिल्कुल पूछे जाते हैं। साल 2015 में क्वेश्चन पूछा गया था, which one of the following brings out the consumer price index. अभी आपने ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स पढ़ा, ये देखो ऐसे क्वेश्चन 2015 में पूछा गया था कि कौन सी बॉडी है जो कि कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को लेकर आती है। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स जो कि इंडस्ट्रियल वर्कर वाला है, सीपीआई आईडब्ल्यू वाला, क्योंकि ऐसे पूछे क्वेश्चन जाते हैं। तो इसको लाने वाली जो बॉडी है वो इसका सी करेक्ट आंसर है लेबर ब्यूरो। मैंने आपको पढ़ा भी रखा है जब consumer price index, wholesale price index आपको पढ़ाया है। अच्छा, क्या आप जानते हो सीपीआई डब्ल्यू आई की डब्ल्यूपीआई के बीच में क्या डिफरेंस है? अगर आपको पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में इसको लिखने की कोशिश करना, ठीक है ना। एक और क्वेश्चन देखो, तो साल 2017 में एक और क्वेश्चन पूछा गया था इंडेक्स को लेकर। क्या था? Which of the following gives global gender gap index ranking to the countries of the world. यानी कौन सी एक ऐसी बॉडी है जो कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स के अंदर कंट्रीज को रैंकिंग देती है, या फिर आप ऐसा कह सकते हो कि कौन सी बॉडी है जो कि इस इंडेक्स को पब्लिश करती है। सिंपल सी बात है। तो इसका करेक्ट आंसर आ जाता है World Economic Forum. World Economic Forum के through global gender gap report को पब्लिश किया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे भी आपसे देखो ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स किसके थ्रू रिलीज किया जाता है, तो वह है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन। आते हैं आगे, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल। देखो अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व को लेकर। रिसेंटली ये न्यूज़ में था, इसको सॉल्व करने की कोशिश करना, इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है। क्या बोलता है, कुछ यहाँ पर स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, उनको देखते हुए अगर हम लोग बात करें, क्योंकि रिसेंटली जो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व है ना, इस टाइगर रिजर्व में कुछ आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के दौरान उस sorry archaeological survey of India के थ्रू बहुत सारी इंपॉर्टेंट फाइंडिंग्स पाई गई हैं। यानी इस बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में पुराने ज़माने की कुछ चीज़ें मिली हैं आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया को। उसके संदर्भ में यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि अभी इस सर्वे में सॉरी इस खोज में बुद्धिस्ट केव मिले हैं जो कि महायान सेक्ट ऑफ बुद्धिज्म से बिलोंग करते हैं। दूसरा स्टेटमेंट, कुछ टेम्पल यहाँ पर मिले हैं जो कि टेम्पल कालाचूरी पीरियड्स को बिलोंग करते हैं। क्या ये सही बात है? जो अभी रिसेंटली बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में जो चीज़ें मिली हैं, क्या वो ये दोनों ही हैं? अगर ये दोनों हैं तो उसके बेसिस पर आपको यहाँ पर अपने क्वेश्चन का आंसर देना है। नीचे आपको ऑप्शन दिए गए हैं, option A one only, option B two only, option C both one and two, या फिर ऑप्शन डी ना पहला सही है ना दूसरा सही है, नीदर वन नर टू। आओ इसके आंसर को देखते हैं। तो बेसिकली इसका आंसर आपको ऑप्शन नंबर सी देखने को मिलेगा, दोनों के दोनों बिल्कुल करेक्ट हैं, क्योंकि बुद्धिस्ट केव्स भी रिसेंटली मिले हैं इस बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व पर, और कुछ टेम्पल्स मिले हैं जो कि कालाचूरी पीरियड को बिलोंग भी करते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? देखो स्टेटमेंट वन भी करेक्ट है, स्टेटमेंट टू भी करेक्ट है, that is why both one and two is the correct answer. क्योंकि अभी लगभग 26 गुफाएं मिली हैं बुद्धिस्ट से रिलेटेड जो कि यहाँ पर महायान सेक्ट को बिलोंग करती हैं।
और मैंने आपको बताया कुछ मंदिर भी मिले हैं जो कि मंदिर कालाचूरी पीरियड को बिलोंग करते हैं, यानी कि नाइन्थ से लेकर इलेवेंथ सेंचुरी पुराने मंदिर वो देखने को मिलेंगे। सिंपल बात हो गई। तो ये तो आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है इस प्रकार से क्वेश्चन। लेकिन अब क्वेश्चन बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व को लेकर भी बन सकता है, तो थोड़ा सा बैकग्राउंड भी पढ़ लेते हैं, यानी अलग से करंट अफेयर भी पढ़ लेते हैं कि कोई दूसरा क्वेश्चन आए तो वो भी आप लोग कर सको। तो बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व के बारे में बात करें तो 1968 में इसको एक नेशनल पार्क की तरह नोटिफाई किया गया। फिर 1993 में इसको एक टाइगर रिजर्व डिक्लेयर कर दिया गया प्रोजेक्ट टाइगर के अंदर। हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस की बात करें तो इस पर्टिकुलर एरिया का इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, ऐतिहासिक इंपॉर्टेंस देखने को मिलेगा। जो भी हमारे पास में पुराने ज़माने की किताबें हैं, एंशिएंट बुक्स हैं, जैसे कि नारद पंचरत्न, देन उसके बाद शिव पुराण हो गया, यहाँ पर इस बांधवगढ़ वाला जो जगह है ना उसके बारे में चर्चा की गई है। बांधवगढ़ बेसिकली आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा ये टाइगर रिजर्व, इस वजह से टाइगर रिजर्व काफ़ी इंपॉर्टेंट भी माना जाता है। आगे बात क्लियर। उसके बाद में ये ज़रूर ध्यान रखना, बायोडाइवर्सिटी की जब हम लोग बात करते हैं तो इस टाइगर रिजर्व में आपको 22 से ज़्यादा अलग अलग जानवरों की प्रजातियां मिलती हैं, 22 से ज़्यादा मैमल्स की प्रजातियां मिलती हैं और 250 से ज़्यादा पक्षियों की प्रजातियां मिलती हैं। बाकी स्पीशीज़ की बात करें तो कौन कौन से जानवर पाए जाते हैं, एशियाटिक जैकाल हो गया, बंगाल फॉक्स हो गया, sloth bear, striped hyena, leopard, tiger, wild pigs, nilgai, chinkara और गौर जैसे स्पीशीज़ यहाँ पर पाई जाती हैं। अब बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व की अगर हम लोग एग्जैक्टली लोकेशन देखें तो ये हो गया मध्य प्रदेश का मैप। आपसे एक और सिंपल क्वेश्चन है, इसको बिना देखे बताना, मध्य प्रदेश के आसपास कौन कौन से स्टेट्स देखने को मिलेंगे, यानी कि मध्य प्रदेश अपने बॉर्डर्स कौन कौन से स्टेट्स के साथ में शेयर करता है। तो मध्य प्रदेश की जो यहाँ पर रीजन है ये वाला बांधवगढ़ देखने को मिलेगा। वैसे इसकी कैपिटल भोपाल है, बांधवगढ़ वाला रीजन यहाँ पर है, इसी की हम लोग चर्चा कर रहे थे। अब सर सवाल ये उठता है क्या ऐसे क्वेश्चन आते हैं? बिल्कुल आते हैं। ये देखो क्वेश्चन क्या था, साल 2012 में पूछा गया था, consider the following protected areas. आपको यहाँ पर चार प्रोटेक्टेड एरियाज दिए गए हैं, बांदीपुर, बांदीपुर, भितरकनिका, मानस और सुंदरबन। बताना यह है कि इनमें से कौन से एरियाज हैं जिनको टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर आपको बी देखने को मिलेगा, one three and four only, one three and four only. Bhitarkanika national park है, बाकी बंदीपुर टाइगर रिजर्व देखने को मिलेगा, मानस टाइगर रिजर्व और सुंदरबंस टाइगर रिजर्व भी आपको देखने को मिलता है। तो बी इसका बेसिकली करेक्ट आंसर हो गया। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे ऐसे क्वेश्चन बनते हैं टाइगर रिजर्व को लेकर, पहले क्वेश्चन आए भी हैं। बाकी मैंने आपको बताया Bandhavgarh tiger reserve, national park, wild life sanctuary, ऐसी ऐसी चीज़ों को लेकर क्वेश्चन बनते रहते हैं। ये देखो थोड़ा ज़्यादा पुराना नहीं है, 2018 का क्वेश्चन है। यहाँ पे पूछा गया in which one of the following state is Pakhui wild life sanctuary located. Pakhui wild life sanctuary आपको कौन से राज्य में देखने को मिलती है? इसका करेक्ट आंसर देखने को मिलता है option number A, Arunachal Pradesh. ठीक है ना, पाखुई या फिर इसको हम लोग पक्के टाइगर रिजर्व के नाम से भी जानते हैं। तो अगेन टाइगर रिजर्व की बात की जा रही है तो आपको ये अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलता है, तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा।
समझ में आ गई बात? आगे आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन और भी इंटरेस्टिंग है। देखो, World Health Organization, World Trade Organization, ऐसे जो बॉडीज़ हैं वो न्यूज़ में रहती हैं और साल 2022 में बॉडीज़ को लेकर दबाकर यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछे थे। क्वेश्चन क्या बोलता है? Consider the following statements regarding WTO. World Trade Organization के रिगार्डिंग आपको यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना यह है कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट ये बोलता है कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एक लौता ग्लोबल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, दुनिया में एक ऐसा इंटरनेशनल बॉडी है जो कि जो व्यापार होता है ना कंट्रीज के बीच में, उस व्यापार को लेकर काम करता है, उस व्यापार के अंदर जो रूल्स एंड रेगुलेशन है उसको लेकर डील करता है। दूसरा स्टेटमेंट ये बोलता है कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने काम करना स्टार्ट किया है 1 जनवरी 1995 से मरकेश एग्रीमेंट के अंदर में। तीसरा स्टेटमेंट, डब्ल्यूटीओ जैसे ही आया, डब्ल्यूटीओ के बाद जो जीएटीटी बॉडी थी, यानी कि General Agreement on Trade and Tariff वाली बॉडी थी, क्योंकि डब्ल्यूटीओ से पहले जीएटीटी हुआ करता था, तो जीएटीटी पहले हुआ करता था, डब्ल्यूटीओ बाद में आया। तो यहाँ पे बोला यह जा रहा है डब्ल्यूटीओ के आने के बाद में जो जीएटीटी है ये भी काम कर रहा था। क्या ऐसा है? डब्ल्यूटीओ के आने के बाद में जीएटीटी भी काम कर रहा था? तो ये आपको तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, बताओ ये इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट बोलता है 2 एंड 3, दूसरा स्टेटमेंट 1 एंड 3, तीसरा स्टेटमेंट बोलता है, सॉरी तीसरा ऑप्शन बोलता है 1 एंड 2, और चौथा ऑप्शन बोलता है तीनों के तीनों स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सही हैं। आओ इसके आंसर को देखते हैं। इसका आंसर आपको देखने को मिलेगा option number C, 1 and 2 only. अब ऐसा क्यों? आओ इसके आंसर को थोड़ा और डिटेल से एनालाइज करते हैं। जब बात करते हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की, तो बिल्कुल वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एकलौती एक ऐसी इंटरनेशनल बॉडी है जो कि दुनिया में जो भी व्यापार को लेकर रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उसको लेकर डील करती है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन एक इंस्टीट्यूशन है जिसको 1995 में बनाया गया था, और ये बात ध्यान रखना कि इससे पहले जीएटीटी वाली बॉडी हुआ करती थी, यानी कि कौन सी body? General Agreement on Trade and Tariff. WTO जब आया तो जीएटीटी खत्म हो गया था, यानी जीएटीटी को रिप्लेस करके डब्ल्यूटीओ बना था। तो that is why यहाँ पर क्या हो गया कि ये जो थर्ड स्टेटमेंट है ये आपका खत्म हो गया। यहाँ पे बोला गया डब्ल्यूटीओ के आने के बाद भी जीएटीटी था, ऐसा नहीं है, जीएटीटी को रिप्लेस करके डब्ल्यूटीओ बना था। तो 1 एंड 2 आपका केवल करेक्ट आंसर रहेगा, दैट is why सी आपका सही ऑप्शन है। बाकी कुछ और डिटेलिंग देखते हैं। डब्ल्यूटीओ स्टार्ट हो चुका था 1 जनवरी 1995 से। मराकेश एग्रीमेंट के अंदर में 123 कंट्रीज ने यहाँ पर इसको साइन किया था 15 अप्रैल 1994 में। इंडिया भी यहाँ पर इसका मेंबर बना हुआ है 1948 से ही। इंडिया बेसिकली डब्ल्यूटीओ का एक फाउंडिंग मेंबर था, जीएटीटी का भी भारत एक मेंबर था 1948 से। जब बाद में डब्ल्यूटीओ बना तो इसके हम लोग फाउंडिंग मेंबर बन गए थे।
और डब्ल्यूटीओ जब आया तो जीएटीटी खत्म हो गया था। सिंपल बात हो गई डब्ल्यूटीओ को लेकर। क्या ऐसे क्वेश्चन आते हैं? बिल्कुल आते हैं। 2016 में क्वेश्चन पूछा गया था doctors without border, medicine sans frontiers इसका नाम आपको देखने को मिलेगा। ये अक्सर न्यूज़ में देखने को मिलता है। तो आखिरकार ये है क्या? तो आपसे भी डब्ल्यूटीओ को लेकर पूछा जा सकता है आखिरकार डब्ल्यूटीओ है क्या। तो वैसे ही डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर है क्या? Option A a division of World Health Organization, option B a non governmental international organization, option C intergovernmental agency sponsored by European Union, या फिर option D a specialised agency of United Nation. तो इसका करेक्ट आंसर आपको ऑप्शन बी देखने को मिलेगा। ये बेसिकली एक नॉन गवर्नमेंटल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। समझ में आ गई बात। अब आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन और इंटरेस्टिंग है, इंपॉर्टेंट है, और ऐसे क्वेश्चन यूपीएससी ने खूब पूछे हैं, उसका फेवरेट यहाँ पर ये पोर्शन देखने को मिलता है। क्वेश्चन क्या है? Consider the following statements with respect to millet crops. जो मिलेट क्रॉप्स होती हैं ना, जो मिलेट क्रॉप्स यानी कि मोटे दाने वाले जो अनाज होते हैं, इसको लेकर बताओ कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट, इंडिया एक बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है मिलेट्स का पूरे दुनिया भर में। पूरे दुनिया भर में भारत एक बहुत बड़ा उत्पादक है मिलेट्स का, ऐसा यहाँ पर बोला गया। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है मिलेट का, पूरे दुनिया में हम लोग दूसरे नंबर पर आते हैं जो कि सबसे ज़्यादा मिलेट्स को एक्सपोर्ट भी करते हैं। बताओ कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट बोलता है वन ओनली, दूसरा स्टेटमेंट टू ओनली, तीसरा स्टेटमेंट दोनों सही हैं, या फिर चौथा स्टेटमेंट ना पहला सही है ना दूसरा सही है। इसके आंसर को देखते हैं। इसका आंसर बेसिकली आपको केवल ऑप्शन ए देखने को मिलेगा, वन ओनली। इंडिया एक लार्जेस्ट प्रोड्यूसर बिल्कुल है। हम लोग बहुत सारा मिलेट जो है, बहुत सारा जो मोटे दाने वाले अनाज होते हैं उसका प्रोडक्शन करते हैं। मिलेट्स क्या होते हैं? मिलेट्स मोटे दाने वाले अनाज होते हैं, जैसे रागी, बाजरा, ज्वार, चना, मूंग, मक्का, ये सब मिलेट्स की कैटेगरी में आते हैं। Now ministry of agriculture and farmers welfare data के अकॉर्डिंग बात करें तो इंडिया एक वर्ल्ड लीडर है in the production of millets, यानी कि हम लोग दुनिया में जितना भी प्रोडक्शन होता है मिलेट्स का उसमें कहीं ना कहीं टॉप पर आते हैं। दुनिया भर में साल 2020 में जितना भी मिलेट्स का प्रोडक्शन हुआ था उसका 41% प्रोडक्शन केवल इंडिया से हुआ था। इंडिया ने लगभग आप कह सकते हो हर साल हम लोग 12 मिलियन टन्स के आसपास, 12 मिलियन मैट्रिक टन्स के आसपास मिलेट्स को प्रोड्यूस करते हैं। इस वजह से प्रोड्यूसर के मामले में तो हम बिल्कुल दुनिया में एक लीडर देखने को मिलेंगे, लेकिन स्टेटमेंट टू गलत हो जाता है। स्टेटमेंट टू में बोला गया कि भारत प्रोड्यूसर के साथ साथ दूसरे नंबर पर आने वाला सबसे बड़ा एक्सपोर्टर भी है, ऐसा नहीं है। देखो करंट टाइम पर क्या है ना, इंडिया पांचवा लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है मिलेट्स का। हम लोग पांचवें नंबर पर आते हैं जो कि सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करते हैं, ना कि सेकंड नंबर पर। That is why statement one is not correct. समझ में आ गई बात? तो आपका यहाँ पर ये क्वेश्चन भी हुआ सॉल्व।
क्या ऐसे क्वेश्चन आते हैं? बिल्कुल आते हैं। ये देखो क्वेश्चन पूछा गया था यूपीएससी ने साल 2015 में, दो हज़ार, 2019 में पूछा गया था। क्वेश्चन क्या था? Among the followings which one is the largest exporter of rice in the world in the last 5 years. 2019 में क्वेश्चन पूछा गया था, इन्होंने पूछा 2019 से पहले 5 सालों में ये बताओ कि इन चारों देशों में से कौन सा एक ऐसा देश है जो कि सबसे ज़्यादा चावल को एक्सपोर्ट करता है। तो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं China, India, Myanmar, Vietnam. Correct answer कौन सा है? करेक्ट आंसर आपको डी देखने को मिलेगा, हमारा महान भारत इंडिया इसका सही आंसर है, ठीक है ना, क्योंकि इंडिया दुनिया में सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहा था राइस को 2014 से लेकर 2018 के बीच में। ये बात आप लोगों ने यहाँ पर समझ में आ गई, ठीक है ना। आगे आते हैं, तो मैंने आपको फिर चावल के बारे में बताया भी, क्योंकि राइस एक्सपोर्ट की बात की जा रही है तो मैंने आपको राइस के बारे में भी यहाँ पर बता दिया है। राइस क्या है? राइस यहाँ पर एक ऐसा फूड है जो कि हर एक व्यक्ति कंज्यूम करता है भारत के अंदर में। राइस के जो मेजर प्रोड्यूसर आपको देखने को मिलेंगे तो लीडिंग प्रोड्यूसर में आज भी यहाँ पर भारत अपनी एक रैंक को मेंटेन करता है। इंडिया जो है करंट टाइम पर सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है चावल का चाइना के बाद में। हमारे यहाँ पर वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, पंजाब जैसे स्टेट्स में बहुत ज़्यादा चावल उगाया जाता है। प्लस और भी स्टेट्स हैं जैसे पंजाब, तमिलनाडु, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल, केरला, यहाँ पर भी आपको चावल की ग्रोथ देखने को मिलती है। एक बात और ध्यान रखना, जो वेस्ट बंगाल के फार्मर्स हैं वो तीन प्रकार के चावल उगाते हैं, तीन प्रकार की चावल की फसलें उगाते हैं, औस, अमन और बोरो। क्लियर हो गई बात। अब एक और क्वेश्चन पूछा गया था, साल 2013 में क्वेश्चन पूछा गया था, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. आपको बताना है, मतलब sorry, consider the following crops. यहाँ पर चार फसलों के नाम दिए गए हैं, कॉटन, ग्राउंडनट, राइस, वीट। बताओ इनमें से कौन सी फसलें हैं जो कि खारिफ क्रॉप्स हैं। जैसे राइस के बारे में हमने चावल के बारे में बात करी थी तो चावल या एक खारिफ क्रॉप है, है ना। तो बताओ कौन सी क्रॉप ऐसी, कौन सी फसल ऐसी जो कि यहाँ पर इन चारों में से खारिफ क्रॉप्स हैं। इसका करेक्ट आंसर आपको सी देखने को मिलेगा, 1, 2 and 3, cotton, groundnut, rice. ये स्टार्टिंग की जो तीनों है ना, तीनों ही खारिफ क्रॉप हैं। लेकिन जब बात करते हैं वीट की, गेहूं की, तो वीट क्या है? तो वीट एक राबी क्रॉप है। उसका मैंने एक चार्ट आपको प्रोवाइड करवा दिया है इस पीडीएफ में, उसको डाउनलोड कर लेना, ठीक है ना। देखो यहाँ पर मैं आपको समझा देता हूँ, जो राबी क्रॉप है इनका टाइम पीरियड देखोगे तो अक्टूबर से दिसंबर के बीच में यहाँ पर इनको उगाया जाता है, यानी कटाई होती है अप्रैल से जून के बीच में। राबी क्रॉप में कौन कौन सी फसलें आती हैं? Wheat, barley, peas, gram, mustard etcetera. Kharif crop में कौन कौन सी फसलें आती हैं? राइस, मेस, जोवर, बाजरा, तूर, मूंग, उड़द, कॉटन, जूट, ग्राउंडनट, सोयाबीन। तो अभी हम लोगों ने खारिफ के बारे में जाना। जैद क्रॉप के अंदर seasonal fruits, vegetables, fodder crops, ये सारी फसलें देखने को मिलती हैं। नाउ फाइनली टाइम आ चुका है प्रैक्टिस वाले क्वेश्चन का, तो प्रैक्टिस क्वेश्चन को आप लोगों को यहाँ पर अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन क्या बोलता है? Consider the following statement about windfall tax. Windfall tax recently news में बना हुआ था, मैंने आपको बहुत डिटेल से पढ़ाया भी था। तो विंडफॉल टैक्स को लेकर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट, ये बेसिकली एक हायर टैक्स रेट है ऑन प्रॉफिट।
यानी कि जो कंपनी प्रॉफिट कमाती है उसी के ऊपर यहाँ पर इस टैक्स को चार्ज किया जाता है। यानी कि एकदम से अचानक से किसी कंपनी को प्रॉफिट हो गया तब इस टैक्स को चार्ज कर लिया जाता है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि इंडिया के अंदर जो टैक्सेशन सिस्टम है उसमें प्रोविजन ऑलरेडी मेंशन है विंडफॉल टैक्स को लेकर, मतलब हमारे पास में कॉन्सेप्ट है ऑलरेडी विंडफॉल टैक्स का। तो ये तो हो गए दो स्टेटमेंट। बताओ कौन सा सही है? Option A one only, option B two only, option C दोनों करेक्ट हैं, या फिर ऑप्शन डी दोनों ही गलत हैं। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, ठीक है ना। तो वैसे इसका करेक्ट आंसर मैं आपको कल बता दूंगा, कल सही आंसर प्रोवाइड करवा दूंगा। बाकी आपको वीडियो सीरीज़ कैसी लगी, मज़ा आया या नहीं आया, ये सारी बात आपको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखनी है। और प्लीज़ यार आपको एक सपोर्ट चाहिए होता है, तो आप लोग यहाँ पर वीडियो पे लाइक का बटन प्रेस करके सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है ना। और मैं कोशिश करूँगा कि आपको मॉर्निंग में एक बहुत अच्छा कंटेंट, कोशिश क्या, मैं अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करवा रहा हूँ बहुत लंबे समय से, और, और भी ज़्यादा उसको बेहतर कर दिया जाएगा। शाम के करंट अफेयर मॉर्निंग में मैं इंक्लूड कर दूंगा, ठीक है ना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।